Rahul Gandhi और देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के बीच में एक बड़ी लड़ाई देखने को मिल रही है। लोकसभा के चुनाव में बड़े प्रत्याशियों और उम्मीदों के साथ बड़े बड़े सितारों ने अपने धुरंधर को मजबूत कर रखा है। वहीं Rahul Gandhi ने चौंकाने वाले परिणाम आने की उम्मीद जताई। कहा, देश की जनता समझदारी के साथ अपने मताधिकारों के प्रयोग का एक बड़ा उपयोग कर चुकी है। आइए आपको पूरी खबर विस्तार से बताते हैं कि भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह ने काराकाट में लोकसभा के चुनाव में किस तरीके से नरेंद्र मोदी, अमित शाह और काराकाट के प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा को पसीने छुड़ा दिए हैं। नरेंद्र मोदी को काराकाट आकर के यह कहना पड़ा कि काराकाट की जनता जंगल राज पार्ट टू को ना भूले और इसलिए वो इस बार वोट सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी को करे। पर इसी के साथ रोजगार के वितरण और मजबूत ताकत बने हुए तेजस्वी यादव ने रोजगार की मजबूती की बात कहते हुए कहा कि देश में सिर्फ रोजगार का एक मुद्दा उनके समर्थन में होना चाहिए। बड़ी और महत्वपूर्ण खबर सामने आ रही है इस वक्त कि एक बार फिर एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी जो है स्पष्ट तौर पर सामने आ रही है झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से। देश की जनता ने आज एक नई ताकत जी हाँ तमाम नेताओं को दी है, तो दूसरी तरफ मनीष कश्यप जैसे युवा नेता भी लोकप्रियता को बिटोरने में बड़ी कामयाबी हासिल करते नजर आए। इसको लेकर के भी बड़ी खबर देंगे, विस्तार से बताएंगे कि किस तरीके से एक बड़ा प्रयास इस वक्त एक बड़ी मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है और ईवीएम मशीनों में कई बड़े दिग्गज हस्तियों का किस्मत भी कैद हो चुका है। साथ ही साथ बात करेंगे भोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह ने लोकसभा के चुनाव में क्या नई ताकत दिखाई, क्या काराकाट से वो इस बार चुनाव लड़ेंगी, ये ब-, चुनाव में, अ, प्र-, जी हाँ, प्रचार प्रसार करेंगी, ये बड़ा सवाल है। हालांकि दोस्तों ये बात अस-, स्पष्ट तौर पर जान लीजिए कि देश में राजस्थान से लेकर के कई अन्य जगहों पर एक बड़ी ताकत, एक बड़ी मजबूती दिखाई दे रही है। इस दौरान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ के बदौलत उत्तर प्रदेश के भी रणभूमि में, रण क्षेत्र में तस्वीरें बदल रही है, बदल रहा है देश के अलग-अलग आंकड़े। और सबसे बड़ी खबर तो यह है कि राशन कार्ड धारकों के लिए भी सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण जानकारी सामने आई, जहां देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने स्पष्ट तौर पर उनकी ताकत को बुलंद किया। बात करेंगे किस तरीके से एक नई उम्मीद के साथ, एक नई ताकत के साथ आज सचिन पायलट ने कहा कि बीजेपी का खेल कई राज्यों से समाप्त हो चुका है। बीजेपी ने लगातार चुनावी प्रचार प्रसार किए, लेकिन बड़ा रोजगार और देश को उन्नति के नाम पर वोट मांगने की कोशिश की गई। ये मैनिफेस्टो कितना रंग लाया ये नरेंद्र मोदी को पता है, क्योंकि 4 जून को नतीजे चौंकाने वाले आने वाले हैं। 4 जून को जो नतीजे हैं वो साफ तौर पर कुछ नया व्यक्त करने वाले हैं और देश की रणभूमि में, रण क्षेत्र में एक बदलाव के रास्ते स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहे हैं। देश की जनता के समक्ष एक बड़ी मजबूती दिखाई दे रही है। जी हाँ, आपको बता दें कि बिहार में वादों का फेहरिस्त जारी है। वादों के फेहरिस्त में ये बड़ी बड़ी बातें आ रही है। वहीं आपको बता दें कि एक बार फिर जी हाँ, खेसारी लाल यादव Loksabha के चुनाव को लेकर के बड़े मजबूती के साथ आज पवन सिंह का समर्थन कर रहे हैं। बहुत बड़ी खबर और बहुत बड़ी जानकारी स्पष्ट तौर पर सामने आ गई है कि एक बार फिर से सरसों के तेलों की बड़ी कीमत और जी हां सरकार द्वारा चलाए जाने वाले बड़ी योजना का लाभ भी मिलने वाला है। मिली एक नई जानकारी के मुताबिक देश में इस वक्त जी हां प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की कृपा से जो जी हां शिक्षा व्यवस्था का बदलाव है वो देखने को मिल रहा है और बदलती तस्वीरों का एक बड़ा हवाला है। दोस्तों, ये देश की जनता भी समझ चुकी है, जनता भी ये जानती है कि बदलाव किस तरीके से और किस तरीके से किया जा रहा है। इसमें आपको बता दें कि आज बड़े बड़े प्रत्याशियों के बड़ी बड़ी ताकत भी दिखाई दे रही है। मुख्य तौर पर मिली एक नई जानकारी के मुताबिक आज सरकार स्कूटी वितरण योजना को भी एक बड़ी मजबूती देगी, जिसके लिए कई बार प्रयास तो किए गए हैं, लेकिन प्रयासों में सफलता कैसे मिल रही है आपको पता है। बिहार में क्राइम की घटनाओं को नरेंद्र मोदी ने साफ तौर पे कहा कि भूले ना, वोट करने से पहले याद रखें ये तमाम चीजें। बहुत बड़ी जानकारी इस वक्त बीएसपी है, यानी बहुजन समाजवादी पार्टी के तरफ से वादे किए गए, लेकिन इस बार जी हां आपको बता दें कि कई सीटों पर बीएसपी ने अपने कैंडिडेटों को मजबूती से रखा। बहुत बड़ी ताकत और खबर इस वक्त सामने आ रही है, जब देश की जनता के लिए जी हां लगातार पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमत, महंगाई के मुद्दों पर स्पष्टीकरण देती नजर आई। किसानों ने साफ तौर पर कहा कि देश में एक बड़ी अधिकार, एक बड़ी मजबूती हमें मिलनी चाहिए और एमएसपी का फिक्स कानून। किसानों ने पंजाब में मोदी की रैलियों का जी हां खिलाफ होते नजर आए। लेकिन सबसे बड़ी खबर की शुरुआत करेंगे भोजपुरी एक्टर पावर स्टार के लिए। पावर स्टार ने भोजपुरी के कलाकार होने के साथ अपने कलाकारी की भावनाओं से तो लोगों के दिल जीता ही था, लेकिन इस वक्त काराकाट में बेटा बन करके भी लोगों का दिल उन्होंने जीत लिया है। काराकाट की जनता इस बार एक बड़े मैनिफेस्टो पर वोट करने जा रही है और वो था पवन सिंह का चुनावी जनसभा। पवन सिंह का इरादा और पवन सिंह ने साफ तौर पर कहा, मुझे पैसे पैसा कमाने के लिए जनता का विकास करना जरूरी है और जनता का विकास मैं इसलिए करना चाहता हूं ताकि काराकाट में आप समझ सके, आप जान सकें कि अधिकार की लड़ाई लड़ करके जो आएगा वही देश में कुछ अच्छा कर पाएगा। और ऐसे में उन्होंने कहा कि काराकाट में मुझे हराने के लिए बड़ी बड़ी शक्तियों का प्रदर्शन हो रहा है, बड़ी बड़ी शक्तियां आ रही है, लेकिन इन शक्तियों के एक ना चलेगी। इस बार तो सिर्फ पवन चलेगा और पवन चलेगा तो रोकने वाले रास्ते में कुछ नहीं कर पाएंगे।
तेजस्वी यादव ने लोकसभा के चुनाव में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से सवाल पूछा पूछा कि बिहार को विशेष राज का दर्जा कब मिलेगा। बिहार की जनता आपसे विशेष राज के दर्जे की उम्मीद लगाई बैठी है, पर विशेष राज का दर्जा आज तक नहीं मिला। आज तक जब विशेष राज का दर्जा नहीं मिला तो हम उम्मीद क्या कर सकते हैं? क्या देश में बिहार को आगे बढ़ने के लिए आपने क्या किया? देश के लोगों के लिए आपने क्या किया? आपको बताना चाहिए कि बिहार की जनता आपके साथ जब आपके झोली में अड़तीस सीटों का एक बड़ा जनसमूह डाली थी, उस वक्त आपने बिहार के जनता के समर्थन में ना उतरते हुए आपने अलग थलग अपने प्रयासों को क्यों देखा? आप देखते चले जा रहे हैं, रणभूमि में, रण क्षेत्र में अलग अलग जानकारियां स्पष्ट तौर पर सामने आ रही है, लेकिन बदलाव के बड़े रास्ते भी इस बार एक नया देखने को मिले। सबसे बड़ी खबर तो यह है कि एक बार फिर से आज बड़ा प्रयास किया गया है। ईवीएम मशीनों में बड़ी बड़ी उम्मीदें भी टिकी है, बड़े बड़े किस्मत जिया कैद हैं। देश की जनता ने ईवीएम मशीनों का इस्तेमाल करते हुए एक शक्तिशाली प्रदर्शन का उम्मीद दिखाया और साफ तौर पर कई बड़े प्रत्याशियों और कई बड़े दिग्गज हस्तियों का नाम उन्होंने ला करके कैद कर दिया है। अब ईवीएम मशीनों में किस्मत का पिटारा कैद है। इस बार चाहे सरकार जिसकी भी बने, लेकिन कई बड़ी हस्तियों का दाव लगा है किस्मत, और इस बार देश में एक नई सरकार की बातें भी स्पष्ट तौर पर बनती नजर आ रही है। देश की जनता उम्मीदों के साथ बड़े ताकत के साथ एक लड़ाई को लड़ते नजर आ रही है। हालांकि इस बार आप क्या सोचते हैं, अपनी राय अपनी विचार जरूर रखिएगा, उम्मीद है आपसे। दोस्तों ये उम्मीद है कि आप समझेंगे और जानेंगे कि Rahul Gandhi 4 जून को अपनी सरकार कैसे बनाते दिखाई देंगे। राहुल ने साफ तौर पर स्पष्ट तौर पर कहा है कि उनकी सरकार 4 जून को बनेगी और 4 जून को ना सिर्फ सरकार बनेगी बल्कि ये सरकार किस्मत तय करेगी कि भविष्य में भविष्य भारत का क्या है, भविष्य में भारत की भविष्य को आगे बढ़ाने के लिए एक बेहतर प्रयास की जाएगी। और ऐसे में उम्मीदों का एक बड़ा फेहरिस्त, उम्मीदों की एक बड़ी ताकत और लगातार प्रयासों से एक नई मजबूती तय हो रही है। देश की जनता ने आज एक नई और मजबूत प्रयास के साथ देश की तरक्की और विकास के रास्तों को भी उन्नति पर लाकर खड़ा कर दिया है। राहुल ने साफ कहा है कि सरकार बनने के साथ हम रोजगार की बातें करेंगे, हम पेंशन योजनाओं के बारे में बातें करेंगे, जो लोगों ने करोड़पति बनाए उन लोगों के सामने हम करोड़ों लखपति तैयार करेंगे और ये देश देखेगा।
देश को दिखाने के दौर में इस वक्त जी हाँ बड़ी कामयाबी हासिल करते नजर आ रहे हैं इस वक्त ललन कुमार सिंह। Loksabha के चुनाव में ललन कुमार सिंह की बड़ी ताकत भी दिखाई दे रही है। ललन कुमार सिंह ने स्पष्ट कर दिया है कि जनता भरोसे के साथ उम्मीद जताई है और इस भरोसे को वो तोड़ेंगे नहीं, बल्कि इस भरोसे के साथ वो जनता के लिए बड़े प्रयासों करते नजर आए। दोस्तों, ईवीएम मशीनें जहां लोगों के प्रत्याशियों की किस्मत कैद की है, वहीं ईवीएम मशीनें में किसी भी प्रकार की अभी तक चुनाव में जी हाँ आखिरी चरण के मतदान होने वाले हैं, लेकिन उससे पहले किसी प्रकार की कोई कमी ऐसी नहीं मिली जिसके बदौलत ये कहा जा सके कि ईवीएम मशीनें गलत हैं। ऐसे में ईवीएम मशीनों पर आरोप या लांछन लगा देना हमारी एक फितरत और राजनीतिक दलों का एक दुरुपयोग बना हुआ है, जिसे दूर करने का लगातार प्रयास और दौर जारी है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।